Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths. In this video we are going to discuss about eigenvector and eigenvalues. किसी भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के लिए या फिर हम लीनियर ऑपरेटर कह सकते हैं या फिर एक मैट्रिक्स के लिए आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स क्या होते हैं, पूरा हम यहाँ पे बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। हर एक टॉपिक यहाँ से हम पूरा डिस्कस करने वाले हैं, इससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट से लेकर हम ट्रिक तक चलेंगे। पहले पूरा कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करेंगे। गेट, नेट और जितने भी कॉम्पिटिशन एग्जाम्स होते हैं IIT JAM वगैरह में, इन सब में जो क्वेश्चंस पुटअप होते हैं वो किस टाइप्स के क्वेश्चन पुटअप होते हैं वो भी हम यहाँ पे देखेंगे। उनसे रिलेटेड जितनी भी ट्रिक्स हैं सारा कुछ हम इस एक वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा ताकि कॉन्सेप्ट आपको एक ही वीडियो में पूरा क्लियर हो जाएगा। बात करते हैं सबसे पहले यहाँ पे इसकी डेफिनेशन से हम स्टार्ट करते हैं, पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट से हम इसको चलते हैं। अगर आपने पहले टॉपिक पढ़ रखा है तो भी आपको इसके अंदर बहुत सी चीजें नई नई सीखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको उस लेवल से स्टार्ट करूंगा जहां से हम पूरा बेसिक से चल के एकदम हायर तक जाएंगे और बिल्कुल ट्रिक के साथ में जाएंगे और कॉन्सेप्ट के साथ में चलेंगे। हर एक चीज का मैं आपको, आपको प्रूफ बताऊंगा ताकि लॉन्ग टर्म तक वो चीज याद रहेगी। डेफिनेशंस इसलिए जानना जरूरी होता है क्योंकि डेफिनेशन से बहुत सी चीजें हमें ऐसे ही क्लियर हो जाती है, क्योंकि इन जनरल अगर हम किसी पॉइंट को याद करने की कोशिश करते हैं तो वो इतना लाइक लॉन्ग टर्म तक याद नहीं रह पाता। तो हम अगर डेफिनेशंस के फॉर्म में चलते हैं, डेफिनेशन को प्रॉपर समझ के चलते हैं, तो हमें वो चीजें लॉन्ग टर्म तक याद रहती है। ओके, सो बात करते हैं eigen values and eigen vector for a square matrix. तो इसका क्या मतलब हुआ, आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर हमेशा आप एक स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए ही फाइंड कर सकते हैं जिसका ऑर्डर एन क्रॉस एन का होता है। किसी भी नॉन स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए eigen values eigen vector find करना पॉसिबल नहीं होता है। ठीक है, अब दूसरी बात यहाँ पे जब हम एक स्क्वायर मैट्रिक्स की बात करते हैं तो हमने इससे प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड हमेशा एक मैट्रिक्स होती है, या फिर आप कह सकते हैं कि एक मैट्रिक्स से रिलेटेड हमेशा एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होता है। इन दोनों का एक ही कनेक्शन, आप इनको एक ही चीज मान सकते हो, क्योंकि जब भी कोई मैट्रिक्स आपको मिली होगी तो उस पर कोई ना कोई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगा, या फिर अगर आपको कोई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन दे रखा है तो उससे रिलेटेड मैट्रिक्स तो बनेगी ही बनेगी। तो यहाँ पे जब हम एक स्क्वायर मैट्रिक्स की बात कर रहे हैं तो उससे एसोसिएट जो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, या फिर एक ऐसा लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जिसका मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन एक स्क्वायर मैट्रिक्स हो रहा है, तो उसको हम यहाँ पर क्या कहते हैं, लीनियर ऑपरेटर कहते हैं। लीनियर ऑपरेटर का मतलब क्या होता है, जब भी हम अगर इसका मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन करते हैं तो हमेशा इसका ऑर्डर जो होता है ना वो एन क्रॉस यानी पीछे से आगे की तरफ होता है। तो एन क्रॉस एन हमको क्या चाहिए, स्क्वायर मैट्रिक्स चाहिएगी। तो उस स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए हमें लीनियर ऑपरेटर चाहिए होगा। वी से वी पर ही जाना चाहिए, सेम डायमेंशन आना चाहिए, फील्ड मतलब उसी वेक्टर से खुद के खुद के ऊपर जो मैपिंग होती है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर, वो यहां पर क्या होती है, लीनियर ऑपरेटर होती है। अब ये चीज तो हमें क्लियर हो गई कि आइगन वैल्यूज आइगन वेक्टर किसके लिए होते हैं, तो ये लीनियर ऑपरेटर या फिर एक स्क्वायर मैट्रिक्स से रिलेटेड हो सकते हैं, इन बाकी और किसी से रिलेटेड नहीं होंगे। अब हमारे पास में सबसे पहला पॉइंट आता है, what is the eigen value.
eigen value होती क्या है, पूरा बेसिक से डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम चलते हैं इसकी डेफिनेशन पे। डेफिनेशन क्या कहती है कि अगर मैं यहाँ पे एक नोटेशन है, लैम्डा, इसका एक नोटेशन दिया गया है, लैम्डा बिलोंग्स टू फील्ड, कहाँ से आ रहा है, जिस फील्ड में आप काम कर रहे हैं उसी से ही होना चाहिए। अभी मैं इस पे एक बहुत अच्छा आपको एक, अ, एग्जांपल दूंगा और आपको क्लियर होगा कि वो eigen value है या नहीं है। ठीक है, lambda belongs to field such that, uh, is said to be, lambda belongs to field is said to be an eigen value of a square matrix A, or we can say that a linear transformation, जिसको हमने यहाँ पे T से डिनोट किया, linear transformation T, और we can say that matrix representation of linear transformation of T, if there exists x is equals to कोई भी एक x यहां पर आपके पास में कॉलम वेक्टर होगा n cross n one का, क्या होगा, n cross one का एक कॉलम वेक्टर होगा, एक ऐसा x एग्जिस्ट करना चाहिए where x not equals to 0, subject to, कैसे x not equals to 0, condition क्या दे रहा है, सेटिस्फाई, ऐसा लिख सकते हैं which satisfy, which satisfies satisfy the condition ax equals to lambda x। इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने के लिए अगर आपके पास में जहां x नॉन जीरो है, क्यों जीरो है, नॉन क्यों यहाँ पे जीरो नहीं हो सकता है, उसके बारे में भी बात करेंगे। इस कंडीशन में ये जो लैम्डा देख रहे हैं आप, अगर इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाले जो लैम्डा है, जिसमें जो कि अगर मैं उस मैट्रिक्स के साथ में उस, इस कॉलम वेक्टर को मल्टीप्लाई कर दूं और सीधा ये कॉलम वेक्टर के साथ में अगर मैं एक ऐसी वैल्यू ले आऊं जो कि क्या कर देगी, उसको इस मैट्रिक्स के कॉलम वेक्टर के मल्टीप्लीकेशन के इक्वल कर देगी। सीधा सा यहाँ पे क्या पता चल रहा है कि ये एक ऐसा वैल्यू है जो इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन के इक्वल हो रहा है जब हम इसको इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब इसका ज्योमेट्रिक मीनिंग समझते हैं, सिंपल सा हम इसका ज्योमेट्रिक, चलो एक बार मैं आपको आइगन वेक्टर भी बता देता हूँ। ये eigen value हो गया। अब ये जीरो क्यों होना, जीरो क्यों नहीं होना चाहिए, तो इसका रीजन ये है, अगर ये जीरो हो गया तो ये इसको ऑलवेज सेटिस्फाई करेगा। जीरो एक्स जीरो भी एक आइगन वेक्टर होता है, बेसिकली ये जो एक्स होता है ना इसको आइगन वेक्टर कहता है, वो भी होता है, लेकिन उसको हम कंसिडर नहीं करते हैं क्योंकि we are interested in non trivial solutions और non trivial like eigen vectors. लेकिन अभी हम किस पे बात कर रहे हैं, अगर एक्स जीरो हो गया तो वो जीरो हो, uh, उसका जीरो वेक्टर हो जाएगा। ठीक है, तो अभी आपको ये कंसिडर करके चलना है, एक्स कुछ नहीं है, एक कॉलम वेक्टर है। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट में, हम बात करते हैं आइगन वेक्टर के बारे में। सो आइगन वेक्टर क्या होता है? अब आइगन वेक्टर के केस में हमारे पास में एक लैम्डा eigen value होगा, तो क्या लिखेंगे, lambda is an eigen value of matrix A और linear operator, I can write this linear operator T, eigen value है उसका, then x be a eigen vector, sorry an eigen vector such that x not equals to 0 and x is a column vector n cross n 1 का। X क्या होना चाहिए, column vector such that ax is equals to lambda x where x not equals to 0। ये कंडीशन तो होनी ही चाहिए। अगर ये जीरो हो गया तो क्या हो जाएगा, पूरी कंडीशन तो ऑलवेज सेटिस्फाई करेगी, हर एक के लिए सेटिस्फाई करेगी, आप लैम्डा कुछ भी ले उसके लिए सेटिस्फाई करेगी। इसलिए हम ये चाहते हैं कि हमें लैम्डा यूनिक चाहिए, मतलब एक ऐसा लैम्डा चाहिए जिसके लिए ये कंडीशन सेटिस्फाई करे, तो हम x को वहां पे कंसिडर नहीं करेंगे, तो x जीरो नहीं होना चाहिए, ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये तो हो गया भैया इसका यहाँ पे मीनिंग आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर का, ठीक है। अब आता है what is the geometric interpretation of the eigen vector and eigen values. So basically अगर हम बात करते हैं लीनियर अलजेब्रा में, जब भी हम बात करते हैं तो हम वेक्टर्स से चलते हैं। मान लीजिए एक वेक्टर मैंने ले लिया one i cap plus one j cap, हम टू डी में बात करते हैं। अब बेसिकली टू डी में बात करना हमारे लिए आसान होता है, थ्री डी में भी ठीक है, थोड़ा हम कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन जब four D, five D, n dimensional space होता है तब हमें इस थ्योरेटिकल पोर्शन में आना पड़ता है, लेकिन हम एग्जाम्पल टू डी से स्टार्ट कर सकते हैं। मान लीजिए ये वेक्टर कुछ नहीं, यही है, ये जो हम वेक्टर पढ़ रहे हैं ना, ये वेक्टर मान लीजिए ऐसा एक वेक्टर है, one i cap one j cap means ये वेक्टर इस टाइप का एक वेक्टर होगा, ठीक है। इसको हम जनरली रिप्रेजेंट करते हैं वन कॉमा वन से लीनियर एल्जेब्रा के अंदर। Vector calculus में हम इसको one i cap plus one j cap से डिनोट करते हैं, बट यहाँ पर हम वन आई से इसको डिनोट कर रहे हैं, मतलब ये एक्स के कॉरस्पॉन्डिंग यूनिट वेक्टर होगा, ये वाई के कॉरस्पॉन्डिंग यूनिट वेक्टर का कोफिशिएंट होगा। ये जो यहाँ पे आपको आइगन वेक्टर दिख रहा है, इसको मैं वन कॉमा वन कह देता हूं। अब मुझे इस वन कॉमा वन को एक्सटेंड करना है, इसे एक्सटेंड करना है या फिर इसका इसमें इसमें चेंज करना है, तो हम यहां पर एक ऐसा वैल्यू से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे जो कि इसमें चेंज कर देगा। अगर मैंने यहां पे मान लीजिए इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया तो इस पॉइंट से क्या होगा, ये तीन गुना थ्री टाइम्स ये क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो ये से उसी वेक्टर में बिना चेंज किए ये क्या हो जाएगा, थ्री कॉमा थ्री हो गया। अगर मैं इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये क्या कर रहा है, ये सिंपल सा क्या कर रहा है, अब इसी को मैं कैसे लिख रहा हूं, एक कॉलम के फॉर्म में लिख रहा हूं। देखो टू क्रॉस वन का मैंने कॉलम ले लिया, इसको मैंने मल्टीप्लाई किया थ्री से, तो ये क्या बन गया, थ्री क्रॉस थ्री बन गया, जो कि अभी भी क्या है, एक टू क्रॉस वन का कॉलम है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं एक आइगन वेक्टर जो है उसको मैंने एक वैल्यू से मल्टीप्लाई किया है तो वो वेक्टर क्या बन गया है, अब वो वेक्टर एक्सटेंड हो गया है। ये कंप्रेस भी हो सकता है, इसका वैल्यू कम भी हो सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। जब ये एक्सटेंड हो गया इसका मतलब हमने एक ऐसी वैल्यू से उसको मल्टीप्लाई कर दिया जिससे उस आइगन वेक्टर के अंदर चेंज आ रहा है। आइगन वेक्टर ना क्या करके आप वेक्टर कह दो सिंपल, उस वेक्टर के अंदर चेंज आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, उसके लिए आइगन वैल्यू हो जाएगा। ऐसा वैल्यू उस ऐसा लैम्डा से हम उसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं जिसमें इसमें वेक्टर में चेंज आ रहा है। आप कोई भी ले सकते हो, यहाँ से ले लो, एक वेक्टर ले लो, इस पर ले लो, जिसमें मान लो वन कॉमा जीरो है, इसको हम क्या लिखेंगे, वन जीरो लिखेंगे। इसको अगर मैं किसी से मल्टीप्लाई करूंगा, मान लीजिए टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये क्या बन जाएगा, टू कॉमा जीरो। तो ये कहां तक आ जाएगा, यहां तक आ जाएगा two comma zero, but direction क्या रहेगी, सेम रहेगी। उसके आई जे कंपोनेंट उसके डायरेक्शन में, आई जे में चेंज नहीं हो रहा है, इसका मतलब डायरेक्शन में कोई चेंज नहीं हो रहा है। तो सिंपल सा मीनिंग ये है कि without change in direction of an vector, if we multiply a value to extend or to compress, like to change the magnitude of that vector, that is known as the eigenvalue. हम एक ऐसी वैल्यूज को उसके साथ में मल्टीप्लाई कर देते हैं, उससे एसोसिएट कर देते हैं, जिससे कि उस वेक्टर में चेंज होता है, बट ओनली मैग्नीट्यूड में चेंज होता है, उसके डायरेक्शन में कोई भी चेंज नहीं होता, तो वो eigen value होगी। ये एक ज्योमेट्रिक मीनिंग हो गया। अब ज्योमेट्रिक मीनिंग समझने से क्लियर हो जाना चाहिए कि किस टाइप से हमारे पास में eigen values और ये चीजें होती है, ठीक है। अब ये जीरो क्यों नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप जीरो से अगर आप किसी को मल्टीप्लाई करेंगे, जीरो से अगर आप किसी को मल्टीप्लाई करेंगे तो वो ऑलवेज जीरो ही रहेगा और वो उस कंडीशन को ऑलवेज सेटिस्फाई करेगा। आप कोई भी वैल्यू ले आओ, जीरो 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 कॉमा जीरो को एक्सटेंड कर ही नहीं सकते आप, एक वो पॉइंट के फॉर्म में हो जाएगा, ठीक है। ओके, नाउ ये तो हो गया हमारा क्लियर। अब ये चीजें तो हमारे एग्जाम में पूछते नहीं है, तो बस कॉन्सेप्ट के लिए था, हमने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया, ठीक है। What is the eigen value, what is the eigen vector, now how to find eigen value for an matrix और अ लीनियर ऑपरेटर। सो उसके बारे में मेथड जो है उसको समझने की कोशिश करता है। तो मेथड हम कहां से लाएंगे भैया, ये कंडीशन है हमारे पास में, इस कंडीशन को उठाएंगे। We have a condition A x is equals to lambda x. For every, ये चीज हमेशा याद रखना है कि x not equals to zero, कभी भी x zero नहीं होना चाहिए, मतलब जो कॉलम वेक्टर है उसकी एंट्रीज जीरो नहीं होनी चाहिए, ठीक है। Okay, so we can write A x minus lambda x is equals to zero and, uh, we can take common A minus lambda. अब किसी भी मैट्रिक्स में से लैम्डा इज अ नंबर, किसी भी मैट्रिक्स में से हम किसी स्केलर को अगर लेस करते हैं या ऐड करते हैं तो हमेशा वहां पे आइडेंटिटी मैट्रिक्स आता है। तो ये क्या हो जाएगा, आइडेंटिटी के इक्वल हो जाएगा और ये x equals to zero. So we have a condition, ये जो कंडीशन आ रही है ना, इस कंडीशन से हम क्या करते हैं, आइगन वेक्टर को फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। अब मेन चीज है यहाँ पर कि ये जो वैल्यू आ रही है ना, इसका मुझे क्या करना है, eigen value निकालना है। पहले आइगन वेक्टर पे नहीं जाएंगे, eigen value पे जाएंगे। तो eigen value कैसे निकालेंगे, तो यहां पर हम क्या करते हैं, इसका डिटर्मिनेंट निकालते हैं, ठीक है। Here determinant of lambda I is equals to zero. इसको हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि ये तो जीरो हो नहीं सकता, x not equals to zero, तो ये चीज क्या होगी, जीरो के इक्वल होगी। Now a minus lambda I is equals to zero is called characteristic कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। ये जो एक इक्वेशन बन रही है इसको हम कहते हैं कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, इस इक्वेशन का क्या यूज है वो बताऊंगा मैं और उसको eigen value से रिलेट करूंगा, वही eigen value है। ठीक है, अब देखो, and a minus lambda I is a characteristic polynomial. Simple दो वर्ड्स आपके सामने यहाँ पर आए, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल। एक इक्वेशन को अगर, सॉरी, एक पॉलिनोमियल को अगर मैं जीरो के इक्वल कर देता हूं तो वो इक्वेशन बन जाता है। सिंपल राइट हैंड साइड जो है ना, सिंपल ये, अगर मैं इसको ऐसा लिख रहा हूं, किसी के इक्वल कर रहा हूं तो वो इक्वेशन होता है, अगर किसी के इक्वल नहीं किया, सिंपल है, तो वो पॉलिनोमियल की फॉर्म में होगा। हमें यहाँ पे निकालना है कैसे हम eigen value eigen vector find कर सकते हैं। तो हमें क्या करना होगा, first of all we have to find the characteristic equation. मतलब क्या करना है, आपको कोई मैट्रिक्स दे दिया जाएगा, उस मैट्रिक्स में से क्या करना है, आपको a minus lambda I find करना है। ठीक है, माइनस लैम्डा आई का मतलब हो जाएगा लैम्डा जीरो जीरो लैम्डा। अगर मैं टू क्रॉस टू की बात करता हूं तो इसको उसमें से लेस करना है और इसका पूरे का डिटर्मिनेंट फाइंड करना है और उसको जीरो के इक्वल रखना है। ठीक है, क्लियर। मैट्रिक्स है, इस मैट्रिक्स का क्या करना है, लैम्डा आइडेंटिटी है उसको मैंने लैम्डा से मल्टीप्लाई कर दिया, ये इसमें से लेस कर देंगे और क्या हो जाएगा, आपके पास में इक्वेशन आएगी, उस इक्वेशन के रूट्स फाइंड करना है। सो, यहां पर क्या हो जाएगा, अगर मैं बात करता हूं eigen values के बारे में, सो eigen values अगर मुझे फाइंड करना है तो कैसे करेंगे, मेथड स्टेप लिख सकते हैं। Step number one, find a minus lambda I and form a equation, or we can say characteristic equation, by finding the determinant of A minus lambda I. इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट फाइंड करके उसको जीरो के इक्वल रख देंगे तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, we will get a equation like quadratic हो सकती है, बाई क्वाड्रेटिक हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। The roots of, the roots of characteristic equation is called eigenvalues. जो आइगन, जो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन हम बना रहे हैं ना, उसका रूट्स निकालेंगे। इक्वेशन होता है, उसके रूट्स होते हैं, तो उसको सेटिस्फाई करता है, उसके जो रूट्स होंगे उसी रूट्स को हम eigen value कहते हैं। और इसका एक और नाम भी होता है, also known as, also known as characteristics roots. इनको कैरेक्टरिस्टिक रूट भी कहते हैं और वो होता है characteristic vector, characteristic root and characteristic vector, या फिर आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर। ठीक है, ये इसका फाइंड करने का मेथड हो गया। अब इसकी कुछ छोटी-छोटी ट्रिक्स होती हैं, छोटे जो कॉन्सेप्ट होता है वो हम यहाँ पे क्वेश्चंस में देखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन जो होती है वो कैसे बनती है किसी भी मैट्रिक्स के लिए। सिंपल एग्जांपल देता हूं मैं यहाँ पे, हम एक टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स लेते हैं, वन टू थ्री फोर। मैं मुझे क्या करना है, इसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाना है। रूट्स हम बाद में निकालेंगे, पहले कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाना। तो क्या करेंगे, minus lambda into one zero zero one, यानी कि हम क्या फाइंड कर रहे हैं, A minus lambda I find कर रहे हैं। तो क्या हो जाएगा, इसमें से इसको लेस करेंगे तो ये वन माइनस लैम्डा, ये टू हो जाएगा, ये थ्री एज इट इज रहेगा, यहाँ से आ जाएगा फोर माइनस लैम्डा। तो अब क्या करो, इसका डिटर्मिनेंट निकाल दो, तो one minus lambda, four minus lambda, और ये हो जाएगा minus six is equals to, इसको क्या करो जीरो, डिटर्मिनेंट निकाल के जीरो के इक्वल पुट कर दो। तो ये क्या हो जाएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो four minus lambda minus four lambda plus lambda square minus six equals to zero. तो ये क्या हो जाएगा, यहां से आपके पास में लैम्डा स्क्वायर, और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस फाइव लैम्डा, और ये हो जाएगा minus two is equals to zero. तो जो ये इक्वेशन है ना, this is the equation of second degree in variable lambda. Lambda हमने एक वेरिएबल लिया है, उसमें क्या आ गई आपके पास में, सेकंड डिग्री की इक्वेशन आ गई। ये जो सेकंड डिग्री की इक्वेशन है, the roots of this equation is called eigen values where lambda belongs to field. Field में होनी चाहिए। अगर आप रियल नंबर के फील्ड में काम कर रहे हो तो वो रियल नंबर ही होना चाहिए। अगर आप कॉम्प्लेक्स नंबर के फील्ड में काम कर रहे हो तो फिर वो कुछ भी हो सकता है। अगर आप रियल नंबर में काम कर रहे हो और वो कॉम्प्लेक्स वैल्यू आ गई तो वो आइगन वैल्यू नहीं होगी। We can't find the eigen value for that matrix. Simple, हम उस फील्ड के, हम जिस फील्ड में काम कर रहे हैं हम उसी फील्ड के बारे में बात करेंगे। तो ये सिंपल सा हो गया कि आइगन जो वेक्टर होता है उसके लिए कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल और इक्वेशन कैसे फाइंड करते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कि जो आपके पास में, अ, बेसिकली, अ, कुछ ट्रिक्स होती है ये जो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन और ये रूट्स फाइंड करने के लिए, तो मैं सिंपल सा बता देता हूं। अच्छा, उससे पहले एक और रिजल्ट हम यहाँ पे देख सकते हैं, आपने यहाँ पे नोट भी किया होगा कि जो मैट्रिक्स है उसका जो कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल बन रहा है वो कितने डिग्री का होगा, वो भी तो यहाँ पे हम, अ, गैस कर सकते हैं ना। कैसे, नोट क्या ध्यान रखेंगे, हम नोट पॉइंट्स में ही चलेंगे। अब हम नोट्स, अ, नोट पॉइंट में आप इनको पूरे को समझ सकते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि, अ, like, uh, the order of the degree, sorry the degree of characteristic, uh, polynomial, you can see, या polynomial is equal to the order of matrix. अगर आपके पास में कोई मैट्रिक्स है टू क्रॉस टू की, लाइक एक मैट्रिक्स है टू क्रॉस टू की, तो इसका पॉलिनोमियल कितना होगा, सेकंड डिग्री का होगा, ठीक है। थ्री क्रॉस थ्री की अगर आपके पास में है तो वो थर्ड डिग्री का आपको क्या मिलेगा, पॉलिनोमियल मिलेगा। इससे क्या पता चलता है, number of eigen values, how many eigen values associated with a uh, with a matrix और लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। हम मैट्रिक्स की बात करें तो वहां पे लीनियर ऑपरेटर और लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन ऑलरेडी होगा। So that we can conclude that the number of eigenvalues is equal to the order of matrix or the like, uh, degree of characteristic equation और कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल। सिंपल, सेकंड डिग्री का अगर आपके पास में पॉलिनोमियल होगा तो देर आर टू रूट्स, दो रूट्स होंगे और हम उन्हीं रूट्स को तो eigen value बता रहे हैं। तीन रूट्स होंगे थर्ड डिग्री के इक्वेशन में, यहाँ पे आपको थ्री रूट्स मिलेंगे तो कितने eigen value मिल गए, तीन eigen value मिल गए, ठीक है। अब आते हैं एक ट्रिक पे। एक तो तरीका ये हो गया, आप क्या करो, सीधा सा कोई मैट्रिक्स है उसके अंदर से आइडेंटिटी मैट्रिक्स को लैम्डा से मल्टीप्लाई करके लेस करो, उसका डिटर्मिनेंट निकालो। अब अगर आपके पास में आ जाए कि मान लीजिए ए बी सी डी कोई एक टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स है, इसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन मुझे निकालना है, ठीक है। अभी तो मैं सिंपल सी चीज बता रहा हूं आपको, अभी हम क्वेश्चन पे चलेंगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा। तो यहां से क्या करेंगे, एक तो तरीका हो गया इसमें से लैम्डा, इसमें से डायगोनल में से क्या करो आप लैम्डा को लेस कर दो। एक तरीका ये होता है सेकंड डिग्री का है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे एक ट्रिक होता है, लैम्डा स्क्वायर माइनस इन दोनों का सम, डायगोनल के वैल्यू, एंट्रीज का सम, और उसको लैम्डा से मल्टीप्लाई कर दो, फिर यहाँ पे प्लस कर दो इसका डिटर्मिनेंट, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो एडी माइनस क्या हो जाएगा सी बी। अब देखो ये जो चीज है इसको क्या कर दो, इक्वल्स टू जीरो कर दो, ये इसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आपके पास में आ जाएगा। तो इसको जनरलाइज अगर हम करते हैं तो लैम्डा स्क्वायर माइनस यहां पर क्या हो जाएगा, trace of that matrix A, ये ट्रेस होता है मतलब इन दोनों का एडिशन, प्लस इंटू लैम्डा करेंगे और प्लस क्या आ जाएगा यहाँ पे, determinant of that matrix A equals to zero. It is the characteristic polynomial और कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, बेसिकली जीरो के इक्वल है तो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन हो जाएगा ये, ठीक है। अब एक यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है कि अगर थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स होगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो उसके लिए क्या करना है, देखो थ्री क्रॉस थ्री का कोई मैट्रिक्स है, so how can we find the characteristic equation for that matrix. तो उसके लिए हमारे पास में सिंपल सा एक क्या होता है, ऐसी एक ट्रिक होती है, जनरली ये एग्जाम्स में बहुत हेल्पफुल होती है आपके लिए। तो अगर आपके पास होंगे थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, for example one like A B C डी, या फिर एक काम करते हैं हम इन जनरल ले लेते हैं ना, कोई नंबर ही ले लेते हैं। तो one two three four five six one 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 या ज़ीरो, ठीक है। अब देखो यहाँ से हमें क्या करना है, सबसे पहले आपको लिखना है, ये लैम्डा क्यूब से स्टार्ट होगा, थ्री डिग्री का होगा, थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है इसलिए थ्री डिग्री का है तो थ्री से स्टार्ट होगा, माइनस सबसे पहले क्या करेंगे, ट्रेस कितना आ रहा है इसका ट्रेस, इनका सम कितना आ रहा है, सबसे पहले आ जाएगा ट्रेस ऑफ मैट्रिक्स ए, तो मैं लिख देता हूँ ये ए मैट्रिक्स है तो क्या लिखेंगे, trace of matrix A plus और इनटू लैम्डा स्क्वायर करेंगे, इसके साथ में क्या आएगा, इससे एक कम, ये लैम्डा स्क्वायर प्लस फिर क्या हो जाएगा, डायगोनल के अलोंग आपको कोफैक्टर्स लेने हैं, डायगोनल एंट्रीज जो है उनके अलोंग कोफैक्टर्स लेने हैं। का, इसका क्या मतलब हुआ, अगर आपके पास में इसको लिखेंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे कोफैक्टर्स अलोंग डायगोनल एंट्रीज, उसको आप लैम्डा से मल्टीप्लाई कर देंगे और लास्ट में माइनस लगाएँगे और determinant of A equals to zero कर देंगे। तो ये थ्री डिग्री का पॉलिनोमियल और इक्वेशन आपका बन गया। मीनिंग समझना, लैम्डा क्यूब मैंने यहाँ पर कर दिया है, ठीक है, माइनस ट्रेस ऑफ दिस कितना हो जाएगा, सिक्स लैम्डा स्क्वायर। डायगोनल के अलोंग कोफैक्टर्स निकालने का क्या मतलब हुआ कि आप क्या करेंगे, वन लेंगे, इस वन के अलोंग इसको यहाँ से कट करेंगे, ये जो एक मैट्रिक्स बनती है इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, जीरो माइनस सिक्स, वो यहाँ लिख देंगे। मतलब क्या हुआ, इस वन के कॉरस्पॉन्डिंग कौन है, फाइव सिक्स वन जीरो, इसका डिटर्मिनेंट निकाल लेंगे। फाइव के अलोंग अगर मैं बात करता हूं यहाँ से, इस फाइव के अलोंग इसको ऐसे कट करेंगे तो four one three one zero क्या हो जाएगा, वन थ्री वन जीरो, इसको ऐड कर देंगे। जीरो के अलोंग लेंगे तो वन टू फोर फाइव हो जाएगा, वन टू फोर फाइव हो जाएगा। इसको लैम्डा से मल्टीप्लाई करेंगे, इसका डिटर्मिनेंट अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये प्लस वन है, इसका डिटर्मिनेंट कितना आ जाएगा, वन, ठीक है। अगर मैं हाँ इसके करस्पॉन्डिंग ओपन कर लेता हूँ तो ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा फाइव माइनस एट और माइनस वन, तो ये हो जाएगा, ये कितना था यहाँ पे फोर फाइव सिक्स था ना, हम्म, ठीक है, कहीं मिस्टेक तो नहीं है इसमें, फाइव सिक्स ओके सही है। इसके करस्पॉन्डिंग अगर हम लेंगे तो ये हो जाएगा six minus twelve, okay six minus twelve, तो ये कितना हो जाएगा minus of three minus one minus six, तो minus three plus six equals to three, determinant three हो जाएगा। देख लेना, इसको चेक कर लेना, आई थिंक कोई कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं होनी चाहिए।
ठीक है, आई थिंक नहीं होगी, बट फिर भी कैलकुलेशन पे नहीं जाएँगे हम, ठीक है। देखो अब ये क्या बन गया इसका कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल, कैसे lambda cube minus six lambda square plus इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो माइनस सिक्स प्लस इसका निकालेंगे तो कितना आएगा माइनस थ्री, इसका निकालेंगे तो five minus eight into lambda minus three is equal to zero. इसको सॉल्व कर दो, आपके पास में कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल और कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आ जाएगी। तो ये हमने क्या सीखा, आइगन वैल्यूज क्या होती है, आइगन वेक्टर्स क्या होते हैं, उसके बाद में हमने कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन और कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल के बारे में देखा। फिर हमने ट्रिक भी देख लिया कि टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स के लिए, थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स के लिए कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल कैसे फाइंड किया जाता है। नाउ आगे बढ़ते हैं, इनके आइगन वैल्यूज और आइगन, अ, जो रूट्स हैं वो कैसे हम फाइंड करेंगे, लाइक बेसिकली आइगन वेक्टर्स और आइगन वैल्यूज, इनके क्वेश्चन करेंगे, प्रॉपर क्वेश्चन हम यहाँ पे करेंगे और हर एक क्वेश्चन जो होगा वो डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन होगा, उन सबको हम यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। ओके, अब हम यहाँ पे क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चंस के बारे में। क्वेश्चंस को हम पूरा सॉल्व करेंगे, eigen values and eigen vectors हमको इनके लिए निकालना है, ठीक है। तो देखेंगे आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स जो है बेसिकली, अ, यहाँ पर हम कैसे फाइंड करेंगे। सबसे पहले तो आपको क्या करना होता है, A minus lambda I equals to zero और इसका डिटर्मिनेंट निकाल के इसका इक्वल्स टू जीरो करना है। और मैंने आपको जो ट्रिक बताया वो भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं कि lambda square minus trace of A into lambda and, uh, plus determinant of this equals to zero. आप ये भी कर सकते हैं यहाँ पे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हो जाएगा लैम्डा स्क्वायर माइनस, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ट्रेस इसका क्या आ जाएगा, फाइव लैम्डा आ जाएगा, डिटर्मिनेंट में आ जाएगा यहाँ पर plus six equals to zero, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसका रूट, तो यहाँ से क्या पता चल रहा है, number of eigen values, number of eigen values are two, because ये टू डिग्री का पॉलिनोमियल है तो यहाँ टू डिग्री की इक्वेशन है, टू डिग्री पॉलिनोमियल भी कह सकते हैं। इसके नंबर ऑफ रूट्स यानी कि लैम्डा जो आपको मिलेंगे, रूट्स जो मिलेंगे वो कितने होंगे, टू होंगे। अब क्या करेंगे यहाँ पे इसका वैल्यू निकालते हैं हम यहाँ पे, तो, अ, ये हो जाएगा लैम्डा स्क्वायर, इसका हम यहाँ पे क्या कर देंगे, वैल्यू निकाल लेंगे। तो ये हो जाएगा माइनस थ्री मल्टीप्लाई करने में three, three lambda minus six lambda plus ये हो जाएगा minus six minus lambda three, three two हो जाएगा ना, three lambda minus two lambda और plus six equals to zero. Okay, तो यहाँ से क्या आ जाएगा lambda, lambda minus three minus two, ये हो जाएगा again lambda minus three equals to zero, यानी कि lambda is equals to three and lambda is equals to two, आपके पास में क्या आ जाएँगे, दो आइगन वैल्यूज आ जाएँगे। अब देखो यहाँ पर क्या होता है कि, अ, इसको मैं लैम्डा वन कह देता हूँ, इसको लैम्डा टू कह देता हूँ। ये दो आइगन वैल्यूज हैं, डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है, डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसके करस्पॉन्डिंग आइगन वेक्टर कैलकुलेट करना है। तो आइगन वेक्टर जब भी निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, हमारी कंडीशन होती है A x minus lambda x Where for every x not equals to zero, x zero के इक्वल नहीं होता है। तो हमें इस वैल्यू को सॉल्व करके, सॉरी इक्वल्स टू है ना, तो ये ये वैल्यू जो है इस कंडीशन को हमें सॉल्व करना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, बेसिकली हमारे पास में इसको ऐसा इसको ऐसा भी लिख सकते हैं ना, A minus lambda I into x equals to zero. तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, लेट एक्स वन एक लाइक एक काम करता है, चलो अब हम क्या ले लेते हैं, for lambda one equals to three. Eigen vectors जो होते हैं ना हर एक के करस्पॉन्डिंग अलग अलग होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, ठीक है। इसको हम यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे। तो लैम्डा वन इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, और for lambda one equals to three तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ए आपकी कोई जी जो मैट्रिक्स गिवन है वो क्या हो जाएगा, three zero one two, minus क्या करना है आपको, लैम्डा वन, लैम्डा वन आपके पास में क्या है, three one zero zero one, और इसके साथ में क्या करना है आपको, एक्स से मल्टीप्लाई करना है, यानी कि आपने ए बी मान लो इस एक्स का वैल्यू लेट कर दिया, और यहाँ पे जीरो जीरो का एक टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स हो जाएगा। तो थ्री माइनस थ्री करेंगे तो जीरो हो जाएगा, टू माइनस थ्री करेंगे तो माइनस वन हो जाएगा। तो बेसिकली इसका वैल्यू क्या आ जाएगा आपके पास में, जीरो जीरो और one three minus two minus three minus one हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर क्या आ जाएगा आपके पास में, इन टू में A B is equals to zero zero हो जाएगा। एक system of linear equation, system of equation आपको मिल रहा है यहाँ पे, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ए जीरो ये भी जीरो है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, अगर सिंपल सा अगर आप देखें इस इक्वेशन को बनाए यहाँ पे, तो ये वाली वैल्यू पहले तो पूरा जीरो है, तो जीरो इक्वल्स टू जीरो मिल गया। सेकंड क्या मिलेगा यहाँ पे, A minus B equals to zero, it means A equals to B. Now अब हमें यहाँ पे चेक करना होता है नंबर ऑफ फ्री वेरिएबल। तो फ्री वेरिएबल यहाँ से चेक करने का क्या मतलब हो गया, इसका रैंक कितना है मैट्रिक्स का। इस मैट्रिक्स का रैंक अगर आप आपको देखना है तो देखो कितना हो जाएगा, नॉन जीरो रो देख लो कितनी है, ए के नॉन जीरो रो, तो रैंक यहाँ पर कितना आ जाएगा इस, इस मैट्रिक्स का, ए माइनस लैम्डा आई जो है उसका रैंक आ गया आपके पास में वन। तो ऑर्डर तो टू माइनस वन यानी कि एक आपके पास में क्या होगा यहाँ पर फ्री वेरिएबल हो जाएगा। फ्री वेरिएबल होने का क्या मतलब हो गया, आप उसको कुछ भी चूज कर, कर सकते हो, whatever like your field. Field मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, मान लो all entries all I A I J belongs to real number, तो यहाँ से हमारे पास में फील्ड क्या आ जाएगा, ये uh, जो है मान लीजिए बी इक्वल्स टू मैंने के ऐड कर लिया, जो कि क्या हो रहा है रियल नंबर के फील्ड से आ रहा है। तो बी का वैल्यू के ऐड करा तो ए का वैल्यू भी के हो जाएगा। तो आइगन वेक्टर एक्स वन जो होगा ना वो क्या हो जाएगा, के कॉमा के, और we can write it is like this, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, के वन वन हो जाएगा। मतलब अगर मैं यहाँ पे के की वैल्यू वन ले लेता हूँ तो ये हो जाएगा, टू ले लेता हूँ तो भाई अगर बेसिकली ये एक वैल्यू आ रही है ना, ये के, अब इस के की कोई भी वैल्यू को आप यहाँ पे पुट करोगे तो वो उसका आइगन वेक्टर हो जाएगा। लेकिन इन जनरल हम क्या लिख, लिख सकते हैं, इसको के के लिख सकते हैं, के कॉमन ले लेंगे, या फिर अगर मैं के की वैल्यू वन ले लेता हूँ यहाँ पे for every k equals to one, क्योंकि ये भी एक रियल नंबर है, जनरलाइज करने के लिए हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। अब एक वैल्यू, एक टॉपिक आता है यहाँ पे आइगन स्पेस, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है आइगन स्पेस। तो आइगन स्पेस को ऐसे डिनोट किया जाता है ई लैम्डा, ठीक है, E lambda is it is nothing but a set. एक आइगन वेक्टर जो होता है जिसके अंदर x, x one, x two, सारे एन क्रॉस एन का वैल्यूज दिया जाता है, such that this entries are belongs to, such that, uh, like, uh, these entries x one x two are belongs to field, सारी फील्ड से आनी चाहिए। तो ये क्या होता है, आइगन स्पेस होता है। मतलब आप क्या कर रहे हो, collection, eigen space is nothing but collection of all linearly independent eigen vector for eigen value lambda. एक eigen value लैम्डा के कॉरस्पॉन्डिंग जो आइगन वेक्टर्स जो होते हैं उन सभी का क्या करना है आपको यहाँ पे कलेक्शन करना है, वो क्या होता है, आइगन स्पेस होता है। ठीक है, अब ये तो किसके हुआ, एक के कॉरस्पॉन्डिंग, एक लैम्डा के कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पे आपको वैल्यू मिला है। दूसरे लैम्डा के कॉरस्पॉन्डिंग भी सेम आप ये काम कर लेंगे, यहाँ पे क्या कर देंगे, टू रख देंगे तो ऐसे मिलेगा। ठीक है, अब एक नोट पॉइंट हमारे पास में, ये क्वेश्चन आपके लिए है, आप कर सकते हैं बिल्कुल इजीली इस क्वेश्चन को। तीन क्रॉस तीन का कोई मैट्रिक्स दे रखा है तो क्या करना है आपको, मैट्रिक्स का पॉलिनोमियल बनाना है, फिर उसके लिए आइगन वैल्यूज फाइंड करना है। बिल्कुल इजीली मैं आपको बता देता हूँ इसका आंसर क्या आएगा। मतलब देखो, पहले बात तो पता करना है कि कितने नंबर ऑफ आइगन वैल्यूज होंगे, तो तीन आइगन वैल्यूज यहाँ पर मिलेंगे आपको, और जो, अ, आइगन वैल्यूज यहाँ पर मिलेंगे मैं बता देता हूँ कौन कौन से आइगन वैल्यूज यहाँ मिलेगी। ओके, आइगन वैल्यूज यहाँ पर आपको मिलेगी, अ, टू, वन और माइनस वन। ठीक है, lambda is equals to two, one और माइनस वन। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं रिजल्ट में। ये हो गया इसका मेथड, सिंपल सा एक क्वेश्चन देखते ही समझ आना, आ जाना चाहिए कि किस टाइप से हमको आइगन वैल्यू, आइगन वेक्टर का कॉन्सेप्ट निकालना है। और आइगन स्पेस क्या होता है, selection, uh, collection of all eigen, uh, vectors, L I eigen vectors related to a, uh, eigen value. तो अगर मैं इसके लिए आइगन वैल्यू फाइंड करता हूँ, आइगन स्पेस फाइंड करता हूँ, तो ई, अ, थ्री हो जाएगा। इसको क्या लिखेंगे, ई थ्री लिखेंगे, और यहाँ पे इसका वैल्यू क्या आ रहा है, वन वन आ रहा है, it is the eigen vector. और यहाँ से जितनी आप इसको के लिख सकते हैं, और for every K belongs to real हो, इसको सेट्स की फॉर्म में लिख देंगे तो आइगन स्पेस बन जाएगा। ये आइगन स्पेस ही आगे जाके क्या बनता है, Vector Space बनाता है। इस आइगन स्पेस में कभी भी जीरो जीरो एलिमेंट नहीं होता है, कभी भी जीरो जीरो नहीं आएगा, क्योंकि अगर जीरो जीरो आइगन वेक्टर हो गया तो हम तो पहले स्टार्टिंग से कह रहे हैं जीरो जीरो कभी भी आइगन वेक्टर नहीं होगा, बट फिर भी ये एक Vector Space होता है। कैसे होता है, क्योंकि हम जीरो को उसके साथ में यूनियन करवाते हैं, क्योंकि Vector Space में ऑलवेज एक जीरो होता है, लेकिन यहाँ पर ये जीरो नहीं होता है। ये चीज हमेशा ध्यान रखनी है, ये एक Vector Space होता है, सब स्पेस भी हो सकता है, लेकिन सब स्पेस है तो वहाँ जीरो जीरो होना चाहिए, हम तो कहते हैं जीरो जीरो होता ही नहीं है। तो ये एक कंडीशन है जो कि हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। ओके, अब कुछ नोट पॉइंट्स हैं, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं फर्स्ट नोट पॉइंट की अगर मैं बात करता हूं तो, अ, दी आइगन वैल्यूज, चलो first, hmm, the eigen values, uh, of a triangular और diagonal matrix are diagonal element.
मतलब अगर आपको कोई ट्रायंगुलर मैट्रिक्स दे रखा, for example 1 2 3 0 4 3 0 4 0, 0 0 4, ये थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, ये एक अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, ठीक है, क्या है, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है। तो इसकी जो आइगन वैल्यूज होंगी वो क्या होंगी, diagonal entries, lambda one equals to one, lambda two equals to four, lambda three equals to four, simple, ठीक है, सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट ध्यान रखना। डायगोनल मैट्रिक्स है, फॉर एग्जांपल 1 0 0 1 डायगोनल है तो इसके लिए लैम्डा क्या हो जाएगा, 1 1 हो जाएगा, लैम्डा 1 और लैम्डा 2 क्या हो जाएगा, 1 1 हो जाएगा, ठीक है। डायगोनल एंट्रीज और ट्रायंगुलर मैट्रिक्स के लिए सीधा आप देखते ही बता सकते हो कि इसके आइगन वैल्यू क्या होगी। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ और होता है, दो इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट वो भी बात कर लेते हैं। The sum of eigen values is equals to trace of that matrix and the product of eigenvalues is equals to determinant of A. अगर आपने यहाँ पे देखो, सिंपल यहाँ आ जाओ, ये क्या है, 3 और 2। पहले तो देखो ये एक लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, तो सीधा पता चल गया इसकी आइगन वैल्यू 3 और 2 होगी, इतना करने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। अब अगर मुझे इसका डिटर्मिनेंट निकालना है तो वो 6 आएगा, it is nothing but 3 into 2, वो हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया था, 6 आ रहा है। फिर इससे आप वेरीफाई भी कर सकते हो कि मेरा वैल्यू सही है या नहीं। ट्रेस अगर मुझे निकालना है इसका तो 3 प्लस 2 कितना आ जाएगा, 5 हो जाएगा। यही तो आइगन वैल्यूज हैं इसकी और यही इसका ट्रेस आ रहा है। तो ऐसे आप क्या कर सकते हो, वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है। ये दो चीज़ें हो गई। और, अ, या हम यहाँ से सिंगुलर नॉन सिंगुलर के बारे में भी बात कर सकते हैं। सिंगुलर मैट्रिक्स अगर आपके पास में होगा तो इसका मतलब क्या होगा, at least 1 lambda is 0। मतलब क्या होगा, अगर यहाँ पर एक आइगन वैल्यू मान लो ये आइगन वैल्यू 0 हो जाती है तो इनका प्रोडक्ट करती है तो, तो पूरा 0 हो जाता है डिटर्मिनेंट। इट मींस दैट अगर एक आइगन वैल्यू भी अगर आपके पास में 0 है तो वो क्या हो जाएगा, सिंगुलर मैट्रिक्स हो जाएगा, मतलब जिसका डिटर्मिनेंट 0 हो जाएगा। Basically determinant is equals to 0, ठीक है। और अगर सारी आइगन वैल्यूज नॉन जीरो है, जैसे इसके अंदर है सारी आइगन वैल्यू नॉन जीरो है, आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हो। देखो ये माइनस वन है, अगर मैं इसका डिटर्मिनेंट पूछूँ तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का 2 हो जाएगा। और ट्रेस पूछो तो कितना हो जाएगा, 2 plus one minus one, that is nothing but 2। ये देख लो 2 2, और इसका डिटर्मिनेंट आपने यहाँ से कैलकुलेट कर लिया। बहुत ईजिली यहाँ से इस टाइप के क्वेश्चन कर सकते हैं और यही क्वेश्चन जो होते हैं वो एग्जाम में पुटअप होते हैं, ठीक है। आ, ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट था जो कि हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। अच्छा, एक, आ, आइगन वेक्टर्स का जो सेट होता है ना, नोट पॉइंट यहाँ पे लिख देते हैं, आ, या फिर चलो यहीं लिख लेते हैं। आइगन स्पेस हो गया ना, एक होता है स्पेक्ट्रम, इसी से रिलेटेड एक चीज होती है स्पेक्ट्रम।
Spectrum is nothing but set of all eigen values corresponding to a square matrix or a linear transformation, linear operator basically. Eigen spectrum का मतलब होता है जैसे यहाँ पे ये दो आइगन वैल्यूज हैं, इसको अगर मैं सेट के फॉर्म में लिख दूंगा थ्री और टू, तो it is nothing but spectrum of matrix A. Spectrum मतलब आइगन वैल्यूज का कलेक्शन, आइगन स्पेस मतलब आइगन वेक्टर्स का कलेक्शन, ठीक है। और एक और पॉइंट है कि, um, eigen vector corresponding to an eigen value, uh, corresponding to distinct eigen value. Distinct मतलब होता है डिफरेंट, ठीक है, different eigen value is always या are always linearly independent. Different different eigen values है, जैसे ये दोनों क्या है, डिफरेंट आइगन वैल्यूज है, दोनों डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है, तो एक आइगन वेक्टर तो आपको ये मिला और नेक्स्ट जो भी मिलेगा दोनों एक दूसरे से लीनियरली इंडिपेंडेंट हो गए। मतलब इन दोनों का अगर आप एक मैट्रिक्स मॉडल मैट्रिक्स बनाओगे इस टाइप से, उसका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो आएगा, ठीक है, डिटर्मिनेंट नॉन जीरो आएगा, हमेशा वो एल आई रहेगा, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, हमेशा लीनियरली इंडिपेंडेंट होगा। तो this is all about the linearly independent, और ये दोनों जो इसके कॉन्सेप्ट है बहुत अच्छे हैं। So eigen values, eigen vectors, उनकी linear independency, vector, eigen space, spectrum, हर एक के बारे में हमने यहाँ पे पूरा डिस्कस किया है। आई होप आपको पूरा टॉपिक अच्छे से क्लियर हुआ होगा। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths. इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye.